नमस्कार आज हम बात करने वाले हैं सजा ये दंड के वारे में अगर कोई अपराध ही अपराध करता है तो एक सक्षम जायले के अंदर उनका ट्रैल होता है ट्रैल होने के उपराध अगर अदालत ये पाता है कि यह जो मुझरिम है इनको दंड देना आवश्यक है तो उसको दंड दी जाती है अब सवाल जी उड़ता है कि दंड कितने प्रकार के होते हैं दंड का सरूप क्या होता है इसी का आज हम विसलेशन इस वीडियो में करेंगे तो दंड का जो पडिवासा और दंड का प्रकार का जो विस्तित विवरन सक्षन फिप्टी थरी आईपी सी के अंदर क्या गया है जो की चिप्टर थार्ड में दिया गया है Section 53 IPC के अनुसार जो दंड होता है या punishment कह लें कि ये पांच प्रकार का होता है पहला होता है मिर्टू दंड अगर मिर्टू दंड दी जाती है किसी को तो इस से वरा तो कोई दंड नहीं होता है और ये बहुत हीनियस अपराद में दी जाती है और इसके बाद जो अपराद जो सजा होती है वो होता है आजिवन कारावास का आजिवन कारावास जो है इसके अलावा जो तीसरा सजा है ये दंड है वो है कारावास कारावास दो ढंका होता है एक होता है कि जिसमें सौस्रम कारावास होता है और दूसरा होता है साधन करावास साधन करावास के अंदर मुजरिम को जेल के अंदर कोई ने कोई काम करना पड़ता है और साधन करावास के अंदर मुजरिम का अपना च्वाइस है कि वह काम करें या ना करें तो ये तीन प्रिकार का सजा तो होगे आपको साड़िक सजा इसके अलावा जो एर्थिक सजा होता है उसमें पहला सजा है प्रोपर्ट्री का जब्दी करण अगर अधरात को ये लगता है कि इस अपराधी के प्रोपर्ट्री को जब्द किया जाए तो परपरटी का जबदी करन कर लिया जाता है और उसको भी एकतरह का दंड या सजा माना जाता है इसके अलावा जो चौथा सजा है वह सजा है आर्थिक दंड कि अगर उनको लगता है कि अजलत को कि इसको आर्थिक दंड भी दिया जाना जरूरी है तो जो था नहीं पांचमा है कि पांचमा जो है यह जो दंड है यह है आर्थिक दंड आर्थिक दंड भी दिया जा सकता है और इसके अलावा जो नया एक्ट आया है उसके अंदर जो है एक नया दंड का शुरूप आया है सामने जो की आपको भारतिय न्याय संहिता इसके अंदर अभी हलाकि यह नोटिफिकेशन का नहीं हुआ है लेकिन जो आयपेसी है उसको साइद रिपील हो जाए और इसके जगह पर जो है भारतिय दंड संहिता भारतिय न्याय संहिता आ जाए तो भारतिय न्याय संहिता के अंदर मोलता है छे प्रकार का दंड का प्रावधान है उसमें जो यह पांच जो दंड में बताया यह तो दंड है ही इसके अलावा एक दंड का और इसके अंदर इंकॉर्पट किया गया है वह समाज सेवा के दंड जो सोशल स्रविश का दंड यह है वह उसके अंदर दिया गया है इसके अंदर, हलाकि याले के अंदर ये दंड पहले से दिया था, लेकिन एक ये दंड जो है, एक निया दंड आ गया है, इसके अंदर लाया गया है, इसके अंदर अदालत जो है, एक सुधरने का मौका देता है, और इसको हलका दंड माना जाता है, इसके अंदर अपरादी को यह कहा जा सकता है कि आप मंदिर में, मस्जिद में, गुर्दवारे में, चर्च में या किसी और प्रकार का सवा सिवा करें और सक्षमदिकारी को इसमें कहा जाता है कि आप उसका इसका सुपरवाइज करें भारतिया न्याय संगीता अगंदर यही छे प्रकार का मुलत दंड होता है इसका लावा और किसी भी प्रकार का दंड अभी तक नहीं है